छोटे छोटे मगर कमाल के नुस्खे आए। एक थाली में कभी जूठन न छोड़े, इससे अन्न में बरकत चली जाती है। दो डबल रोटी दूध में भिगोकर खाने से डबल लोग सेहतमंद हो जाते हैं। तीन यदि आपको कहीं पर भी मोच आ गई है तो भेड़ के दूध की हल्की हाथों से मसाज करें, कुछ ही दिनों में आपकी मोच भी ठीक हो जाएगी और मोच का दर्द भी ठीक हो जाएगा। चार अगर आपके बाल बहुत झड़ रहे हैं तो आपके घर में यदि अनार का पेड़ है तो अनार के जो फूल हैं उन्हें तोड़ ले, गुड़हल के फूलों को ले ले, दही के साथ इनका एक पेस्ट बनाएं, सर पर लगाएं, थोड़े टाइम के लिए रख के रखें और उसके बाद धो ले। आप देखेंगे कि आपके बाल झड़ना बंद हो गए हैं। पाँच अगर आपके पैर की एड़ियां बहुत ज्यादा फटती है तो सरसों के तेल में थोड़ी सी हल्दी मिलाकर अपनी एड़ियों पर मालिश करें, फर्क मिलेगा। छह कभी भी आपको अपने हाथों की उंगलियों को चटकाना नहीं चाहिए, इससे हड्डियों की बीमारियां हो सकती है। बताते हैं कि इनको चटकाने से आंखों के नीचे डार्क सर्कल्स और भी कई तरह की परेशानियां हो सकती है, इसलिए हमको ऐसा करने से बचना चाहिए। सात सौंफ, सौंफ इन हिंदी को पानी के साथ पीसकर ललाट पर लगाने से सिरदर्द से आराम मिलती है। सौंफ खाने से सिरदर्द से आराम मिलता है। आठ अगर आप अपने बच्चों को रूम में पैक रखते हैं तो उनकी इम्यूनिटी इतनी नहीं बन पाती, इसीलिए अपने बच्चों को मिट्टी में खेलने दिया करें, इससे उनकी इम्यूनिटी अच्छी हो जाएगी। नौ धनिया का रस लगाने से गंजेपन, जो सिर में जो गंजापन हो जाता है वहां पर बाल उगाने शुरू हो जाते हैं। दस जो लोग पतले हैं उनको दही, दूध, लस्सी इत्यादि इन सब का सेवन जरूर करना चाहिए। ग्यारह जल्दी सोने वाला और जल्दी उठने वाला इंसान तरोताजा दिखाई देता है, उनके चेहरे पर भी गला बना रहता है। रात में ताज़ी हवा में सोने से इंसान का दिमाग अच्छा काम करता है। बारह अगर आप मच्छरों से परेशान हैं तो सोते वक्त अपने पास नमकीन पानी भर के रख लीजिए, पूरी रात मच्छर आपको तंग नहीं करेंगे। तेरह नीम के पत्तों से बाल धोने से बाल झड़ते नहीं। चौदह चेहरे पर टमाटर को काट के छह टमाटर पर थोड़ी सी कॉफी को बुराक ले और फिर इसे अपने चेहरे पर हल्की हल्की मसाज करे, कुछ देर के लिए छोड़कर उसको उसे पानी से अच्छे पानी से धो ले, आपका चेहरा चमक उठेगा। पंद्रह रोज सौंफ का दूध पीने से रंग गोरा होने लग जाता है। सोलह खाना खाने के तुरंत बाद फ्रूट्स नहीं खाने चाहिए, इससे लीवर को नुकसान पहुंचता है। नंबर सत्रह यदि आप रात को चावल खाते हैं तो आपको नींद न आने की समस्या हो सकती है।
अठारह अगर कब्ज की शिकायत रहती है तो दो अंजीर भिगोकर खाने से कब्ज आपके कभी भी नहीं होगी। उन्नीस जमीन पर लाकर सोने से कमर दर्द में बहुत ज्यादा फायदा होता है। बीस हमको सर के नीचे तकिया लगाने से बचना चाहिए, इससे हमारे रीढ़ की हड्डी और गर्दन की हड्डी में परेशानी हो सकती है। हो सके तो एक सूती कपड़ा अपने सर के नीचे लगा ले। इक्कीस यदि चेहरे पर झुर्रियां और झाइयां आने लग गई है तो कुछ दिन खरे का रस लगे फायदा मिलेगा। बाईस कई बार ऐसा सुना है कि रात को मोजे पहनकर सोना चाहिए, लेकिन रात को मौज पहनकर सोने से हमारे शरीर में खून की कमी हो जाती है और नज़र कमज़ोर होने लगते हैं। हमेशा रात को सोते समय अपने पैरों को खुला छोड़कर ही सोना चाहिए, कुछ भी ऐसा नहीं पहनना चाहिए जिससे पैरों में गर्मी पैदा हो। तेईस फिटकरी के ऊपर अंडे की सफेदी लगाकर मुंह पर मसलने से झुर्रियां खत्म हो जाती है। चौबीस गुड़ के चावल खाने से कभी खांसी और गले भी खराश जैसी दिक्कत नहीं होती। गुड़ के चावल बहुत हेल्दी होते हैं, सर्दियों में तो आपके बच्चों को जरूर बनाकर खिलौने चाहिए। पच्चीस एक गिलास दूध में एक चम्मच सौंफ को उबालकर पीने से दूध हल्का हो जाता है और जल्दी से बच भी जाता है और पेट भी नहीं फूलता है।